नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे सुनीता जैन जी की कहानी patanpuran. लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई कहानियाँ आपको अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आज सुनिए patanpuran. जानती हो, वह मुझे साध रही थी और मुझे पता ही नहीं चला। साधने वाले इतने सरल थोड़े होते हैं कि पता चल जाए, पर तुम भी तो कुछ मूर्ख रही होगी जो समझ नहीं पाई। मूर्ख तो थी, मानती हूँ, लेकिन यह मुझे साधने की क्षमता रखती है, ऐसा भान तो उसके व्यक्तित्व से नहीं हुआ। लंबी चोटी, पैर में चप्पल, कपड़े भी बस ठीक ठाक, यानी ऊपर से नीचे तक छोटे शहर में पले होने की छाप, एकदम बहन जी। यही बहन जी और घरेलू अंदाज ही तो मारक होता है। पता नहीं था क्या? नहीं था, तभी तो उसका अटक अटक कर बात करने का उपक्रम, रह रह कर मेरी ओर मुग्ध हो देखना, बात बात में मेरी लिखी पंक्तियों का उद्धरण, जाने कितना पढ़कर आई थी। बस सराहती ही रही सारी सुबह, कभी कमरा, कभी कोई चित्र, कभी मुझे। समझ लो कि मुझे उसका वह सांवला सा मुख और माथे की बड़ी सी टिकुली भा गए। और उपहार में लाई साड़ी, वह भी। डरते डरते उसने डिब्बा मेज पर रखा, जैसे कोई सूरज को अर्ध चढ़ाए। क्यों? मजाक नहीं। अच्छा नहीं, पर यह बताओ तुम उसके हत्थे चढ़ कैसे गई उतनी सरलता से? तुम्हें तो पीछे पड़ने वाले घेरते ही रहते हैं, इसमें ही ऐसा क्या था? इसका स्त्री होना, क्योंकि जो घेरते हैं वे अक्सर पुरुष होते हैं, उनसे चौकन्ना रहना आता है मुझे। दिल्ली सिखा देती है बहुत कुछ, पर रेणु तो भक्ति भाव से आई थी, क्यों? हाँ शायद, पर इससे भी अधिक उसका निरीह सा होना, बड़े शहर के फास्ट और स्मार्ट लोगों से डरा डरा सा होना। फिर वह में भी तो तुझसे कुछ बड़ी ही थी, लगा एक मित्र मिली, इसीलिए इतना ममता पा गई मुझसे। कहो कि तुम ठगी गई बुरी तरह से। चलो तुम ही बताओ कि ऐसा क्यों हुआ मेरे साथ? सिंपल, इस शहरी ऊसर में एक ही तो इच्छा ऐसी है जो पूरी नहीं होती, कि कोई हमारा भक्त हो, हमें माने, हम पर अकारण विश्वास करे, श्रद्धा से ओत-प्रोत दिखे। अब इतनी कृतार्थ हुई तुम, बचती भी कैसे?
तुम तो यूं कह रही हो ज्यों वह मेरा शिकार करने आई थी। वह तो मात्र इतना कह रही थी कि दिल्ली आने पर जिन गिने चुने लोगों से मिलने की उसे उत्कट इच्छा थी, उनमें मेरा नाम प्रमुख था। मेरे छपे आलेखों से ही उसने चित्रकला का इतना मर्म जाना। जाने क्यों मुझे विश्वास हो गया उसकी बातों पर। फिर इतनी चोट क्यों लगी? आखिर हुआ क्या? वह आने जाने लगी अक्सर, अपना कुछ काम दिखाने के बहाने या यूं ही मुझे देखने, और मैं मन ही मन तुष्ट होती रही। उसमें अहम जैसा कुछ लगा नहीं, बहुत ही समर्पित सी थी, एक शिष्य सी। सो जहां भी मैं जाती उसे ले जाती। उसका पति दिल्ली की अपनी नई नियुक्ति से जूझ रहा था। उसके पास पत्नी के लिए समय कम था। वह सब कुछ जान लेने को बहुत आतुर दिखी। समझ लो कि मेरी गाड़ी, मेरे प्रोग्राम, वह सब में मेरे साथ साथ। किस किस से नहीं मिलवाया उसे, हर कला विज्ञ और आलोचक से, हर अच्छे बुरे कलाकार से। कि इसमें कहीं कुछ गलत जैसा होगा, मुझे कुछ देर से समझ आया, या समझकर भी मैं समझने से इनकार करती रही। दोष अपना ही था। उसके दिए आलोक वृत्त में मैं इतनी दूर चली गई कि उसे अपने से अलग कर देखने का कोई सुभीता न था। तभी शायद कहते हैं कि नाक तले का ही अंधेरा नहीं दिखता। चुप क्यों हो? सुन रही हूं, कहो तुम, क्या नहीं दिखा? उसका झूठ बोल देना बात बात में, जैसे सच बोलना उसे आता ही न हो। जब वह औरों से झूठ बोलती तो मुझे ना सूझा कि मुझसे भी तो बोलेगी। उस सादे से व्यक्तित्व में कुछ ऐसा था जिसने मानो मेरा विवेक ही हर लिया था। नहीं तो माँ ने सिखाया था मुझे कि जो बात का धनी नहीं, उससा रंग फिर कोई भी नहीं। एक बात बताओ, उससे स्वयं को छुड़ाने में तुम्हें इतना समय क्यों लगा? किसी हारे हुए को बाजी पर से उठते देखा है क्या? मुझे विश्वास ही नहीं होता था कि वह मुझसे मक्कारी कर सकती है। जैसे एक दिन मैं उसके घर अचानक पहुंच गई बिना बताए। शायद उसका फोन खराब था। मुझे देखकर उसने बड़ी प्रसन्नता जताई, इतनी कि उसके चेहरे का उड़ा रंग मुझे दिखा ही नहीं। मैं भी लहराती सी बोली, भाई चाय पिलाओ अदरक वाली, बड़ी सर्दी है। अभी लो, कहकर वह रसोई की तरफ जाते जाते खाने की मेज के पास रुक गई। अपने सेवक को लाकर बोली, चलो उठाओ इस टोकरी को।
रेणु की घबराहट देख मैंने पूछा, ऐसा क्या है भाई इसमें? पड़ी रहने दो, मैं तो घर की ही हूं ना। कुछ नहीं है, वह झेपी सी बोली। राठी साहब को मेवा बहुत पसंद है ना, आज सुबह ही ले आए थे मॉर्निंग स्टोर से। तब तो मैं समझ नहीं पाई, पर अब जानती हूँ कि मेवा का इतना बड़ा टोकरा कोई नहीं खरीदता। उसके पति को घूस दे गया होगा कोई, डीडीए में है ना वह। पर मुझे क्यों बना रही थी रेणु? मैं क्या मूर्ख हूं? आज पता लगा, हमें तो बहुत दिन से पता है कि मूर्ख हो। एक दिन और मैंने उसे फोन किया कि तैयार हो जाए, फला समय शो चलना है। बोली, नहीं जा सकूंगी। क्यों? तुम ही तो जाना चाह रही थी, मैंने पूछा। बोली, तबीयत ठीक नहीं, बुखार है तेज। अच्छा ठीक हो जाओ जल्दी। फोन तो मैंने रख दिया, पर मन बेचैन रहा, कहीं उसे यह ना लगे कि परदेश में कोई हालचाल लेने वाला नहीं। मैंने कुछ फूल मंगवाए और घंटे पर बाद उसके घर पहुंची। छुट्टी का दिन था, उसका पति भी शायद घर पर था। दरवाजे पर गाड़ी खड़ी थी जिसमें उनका सेवक मिठाई के डिब्बे रख रहा था। मैंने पूछा, रेणु मैडम हैं? बोला, हाँ हैं, तैयार हो रही हैं, कहीं जाना है, रात को देर से आएंगी। उसके हाथ में जो मिठाई का डिब्बा था उस पर शहर के नामी गिरामी चित्रकार के नाम का कार्ड और पता चिपका था। फूल मैंने सेवक को ही दे दिए, शायद घीसा नाम था उसका। कहा, अंदर दे देना, कहना मैं जल्दी में थी, हाल पूछने आई थी। चली तो आई, पर सन्नाटे में आ गई उस दिन। यदि वह कह देती कि कहीं और जाना है तो मैं क्या उसे रोक लेती? बीमारी का बहाना बनाना तो वैसे भी घोर पाप है। लो, इतनी बड़ी संपादक, क्या अभी तक पाप में विश्वास है तुम्हारा? रही ना आखिर उन्नीसवीं सदी की। अच्छा बताओ, जब तुमने उसे पहचान ही लिया था तो छोड़ा क्यों नहीं उसे? छोड़ तो देती, किंतु इस बीच कुछ ऐसा होने लगा जो बड़ा रोचक था, बहुत ही विस्मय में डालने वाला। ऐसा भी क्या? मेरी इस भक्त का एक भक्त अवतरित हुआ उन्हीं दिनों। रेणु अक्सर उसकी बातें करती रहती थी, किंतु मुझे ही कुछ समझ नहीं आया कि आखिर क्या संबंध है दोनों का। एक दिन रेणु ने अपने घर दावत रखी और उसे मिलवाया। वह वहीं था अपने परिवार सहित। पहेलियां ना बुझाओ, कौन था सुने तो? राघव त्रिपाठी, रेणु राठी के पति का गहरा दोस्त। राघव भी उसी शहर से दिल्ली आया था जहां रेणु रहती थी। दस महीने पहले यह आई, अब राघव भी डायरेक्टर होकर आ गया था उसके पीछे पीछे। How romantic! पर तुम्हें कैसे पता चला कि वह रेणु के पीछे पीछे दिल्ली आया था?
मालूम था, इश्क की मुश्क कभी छुपी है क्या? राघव की तो आंख ही नहीं हटी रेणु पर से सारी शाम। खासा बोर आदमी होगा। नहीं, खासा सुदर्शन, दिखने में एकदम अफसर। रंग रेणु से उजला था और हंसता था तो मानो किसी ने बढ़िया संतरा छील कर रख दिया हो। रस तो जैसे टपकने टपकने को रहता था होठों से। वैसे भी चंचल चुलबुला सा था। अच्छा लगा राघव, सेंसुअस। तुम्हें? तुम्हें तो कोई पुरुष भाता नहीं। वह भाया और उसका रेणु पर यूं चारों खाने चित्त रहना भी भाया। बकौल रेणु पुरानी मित्रता थी दोनों परिवारों की। राघव के ही यत्न से राठी का तबादला दिल्ली हुआ। वह बोली, नहीं तो राठी जी तो उस छोटे से शहर में ही सेवानिवृत्त हो जाते कभी ना कभी, हम दिल्ली आ ही नहीं पाते। कहकर उसने राघव को देखा पूरी तरह गदगद। राघव बोला, हम भी तो दिल्ली रेणु जी की खातिर आए हैं। मेरी खातिर क्यों? रेणु कृत्रिम गुस्से से चिहुकी। इसलिए कि तुम्हारी टैलेंट को वहां कौन पहचानता उस पिछड़े प्रदेश में। अब देखना कितना नाम होगा। और नाम होने लगा देखते देखते, राघव त्रिपाठी के आयुक्त होने के दबाव में, उसी दीर्घा में जिसमें किसी कलाकार को साल भर से पहले स्थान नहीं मिलता। रेणु का शो घोषित हो गया और शो के दौरान प्रेस और टीवी कवरेज का तो बयान ही क्या, जैसे रेणु नहीं हुसैन का कोई शो हो। कैटलॉग तो तुम्हें दिखाया भी था मैंने। जो पेंटिंग पाँच हजार में भी महंगी थी वह पच्चीस हजार में बिकी। याद है? याद है। और तुम्हारा आवाक होना, कुछ कुछ ईर्ष्या भी होने लगी थी शायद तुम्हें। क्यों? ईर्ष्या नहीं, तुम तो जानती हो लाख दोष है मुझमें, पर एक यही नहीं। नहीं होती ईर्ष्या किसी से, अपात्र से बिल्कुल कभी नहीं, और पात्र के प्रति तो नतमस्तक हो सकता है एक ईमानदार आलोचक। फिर मैं कोई चित्रकार थोड़े हूं जो मुझे उसके साथ रेस दौड़नी थी। मैं तो उसी की शुभचिंतक थी। फिर भी कष्ट हुआ, मानती हूँ। जितने अनुपात से वह सामने आ रही थी उतने ही अनुपात से मेरी जरूरत उसे न रही। कहाँ तो मेरी इतनी स्तुति करती थी, इतनी कि उसकी इस मुग्धता पर ही लोग उस पर मोहित हो जाते। सोचते काश उन्हें भी ऐसा प्रशंसक कोई मिलता। और कहाँ अब मेरे साथ जाती भी तो जल्दी से किसी अन्य बड़े की बगल में जा खड़ी होती, मानो नकार रही हो कि उसकी उन्नति में मेरी कोई भूमिका कभी थी।
चोट लगती थी बार बार, उसकी कम होती मित्रता से नहीं, उसके दो मुखेपन से, और इस बात से कि उसे पहचानने में मैंने इतनी भूल क्यों कर दी। क्यों मैं इतने दिन उसके अनुरक्त होने के दिखावे पर आसक्त रही? क्यों अपनी पहली कला समीक्षा की पुस्तक मैंने उसको ही डेडिकेट की? तकलीफ उसके मुलम्मा उतरने की कम, अपने अंधेपन की अधिक थी। तो छोड़ क्यों नहीं दिया उसे? छोड़ना नहीं पड़ा, समय ने ही छुड़ा दिया। उन्हीं दिनों मुंबई पोस्टिंग हो गई थी मेरी। हुई नहीं थी, तुमने करवा ली थी। हम सब तो हैरान थे कि कला का मेन स्ट्रीम छोड़ तुम फैशन और फिल्मी पत्रिका का संपादन करने क्यों चली गई। जाना अच्छा लगा। दिल्ली से बहुत मोह भंग हुआ, चित्रकारों से और भी। रेणु अकेली नहीं थी। आंख खुली तो देखा सभी हड़प रहे हैं कुछ न कुछ। कोई विदेश यात्रा, कोई बड़ा पुरस्कार, कोई बड़ी सेल, किसी न किसी शॉर्टकट से। ऐसा पहले तो नहीं था, अब तो कैमरे का बोलबाला था। कल्चर विभाग के छोटे बड़े अफसरों के आगे चित्रकारों का राज था खुलेआम। घुटने टिकते से दिखे सभी के ग्लैमर के दौर में। मुंबई बेहतर थी क्या? मेरे लिए तो थी ही। नए लोग, नया काम, कुछ सीखा, कुछ भुलाया। न रेणु ने कभी पत्र लिखा, न मैंने। समाचार पत्रों से ही पता चलता रहा, कभी कभार उसके शो का या उसकी विदेश यात्राओं का। और लौटने पर तुम तो साल भर में ही लौट आई थी। आना पड़ा, पत्रिका बंद हो गई थी। जहां स्थानांतरित होना था वह मुझे पसंद न था। फिर तुम भी तो याद आती थी अक्सर। झूठ तो नहीं कह रही? हम तो सोचते थे रेणु के मारे हमारी कोई जगह नहीं रही तुम्हारे जीवन में। ऐसा नहीं कहो, मैं क्या रेणु हूँ जो दिल में बैठाती निकालती रहूं लोगों को। एक बार कहा भी तो था उसने, मैं जिसको चाहूं अपनी छोटी उंगली से लपेट सकती हूं। मैंने ही इस कथन को गंभीरता से नहीं लिया। अच्छा एक बात बताओ, रेणु में या उसकी जैसी अन्य घरेलू महिलाओं में ऐसा क्या है जो राघव जैसे या और सभी पुरुष उन्हीं के चक्कर काटते हैं सालों साल? कुछ सवाल पूछूं जवाब देने से पहले? पूछो। तुम या तुम्हारे जैसी अन्य श्रमशील या प्रोफेशनल महिलाएं रसोई में भी जाती हैं क्या? खाना बनाने, हलवा या पकौड़ी बनाने? कभी कभार जब छोटू नहीं होता। किसी पुरुष मित्र को रिझाने के लिए बनाती हो? राम राम, क्यों बनाए? पहले थोड़ी मुसीबतें हैं क्या?
कभी मीठी बात करती हो? मुस्कुराती हो उन्हें पटाने? किन्हें? पुरुषों को और किन्हें? क्या वाहियात बात है। यूं ही कम तंग करते हैं क्या, जो मुस्कुराकर गले पड़वाया जाए? तो सोचो तुम्हारे पास है क्या? न पाक चातुरी न काम चातुरी। पुरुष इन दोनों का आदि है। उसके जीवन में मामी, चाची, भाभी जैसी महिलाएं ही तो रोल मॉडल होती हैं। उसी छवि की महिला पुरुष को अंत तक भाती है। तुम्हारे जैसी बौद्धिक या अंग्रेजियत वाली थोड़ी। समझ लो कि तुम्हें तो पैदल ही चलना है जीवन भर। और रेणु को दो क्या, कई कई आयुक्त मिलेंगे कंधे पर बैठाने वाले। यही फर्क है एक भैंची और तुम में। तुम्हारी ऊर्जा जाल से बचने में जाती है और वह जब चाहे जाल बिछा सकती है। तिस पर पीछे से राठी जैसा महत्वाकांक्षी पति भी हो तो फिर कहने ही क्या। कितना प्रशंसक है वह पत्नी का। मानो तस्वीरें रेणु की नहीं उसकी खिंच रही हों। सदा तो आगे पीछे ही रहता है। खैर तुम बताओ, वह आई मिलने कि नहीं? नहीं, वह क्यों आती? उसके जीवन में मेरी उपादेयता ही अब क्या। पर जानती हो मिलने कौन आया? कौन? मेरी भक्त का भक्त राघव। डोंट टेल मी, अब उसकी नज़र तुम पर थी क्या? हिश्त, ऐसा ना कहो, अब तो बेचारा है भी नहीं। नहीं है मतलब? पिछले वर्ष अचानक हार्ट अटैक हुआ। यह बात तो खैर मुझे अभी अभी बताई रेणु ने। उन दिनों जब मिलने आया तो काफी विक्षिप्त था, बहुत ही उद्विग्न। बोला, आप अपनी लगती हैं क्योंकि रेणु की शुभ चिंतक हैं। अच्छा है आप दिल्ली लौट आई, मैंने आपको बहुत मिस किया। रेणु कैसी है? मैंने ही पूछ लिया। वह कुछ देर चुप रहा, फिर एकाएक हिचकी बंध गई उसकी। जानती हो, मैंने किसी पुरुष को रोते नहीं देखा, शायद पहली दफे देखा कि हार्ट ब्रेक क्या होता है। बड़ी देर तक उसका विलाप प्रलाप चला रेणु को लेकर कि कैसे उसने रेणु के लिए क्या क्या किया, खुद पर्दे के पीछे रहा, उसे सिर माथे चढ़ाया वगैरह। मैंने कहा, जानती हूँ वह जो भी है आप ही के श्रम से है। नहीं नहीं, वह बोला, मेरे आने से पहले आपका भी तो कितना सहारा था उसे। अब तो उसे समय ही नहीं, मेरे से ठीक से बोलती नहीं, कहती है बहुत काम है। भूल गई कि जहां से उसे उठाकर मैं राजधानी लाया, वहां दिन में दो बार मेरे घर के चक्कर लगाती थी।
सारी शामें देर रात तक साथ रहती थी। अब कहती है, यू वेस्ट माई टाइम, तुम मेरा समय बर्बाद करते हो। बड़ी आर्टिस्ट हो गई है, उसके चित्र बिकने लगे हैं। जानती हैं, उसके पहले बड़े शो पर सोल्ड आउट तख्ती मैंने लगवाई थी अपने एक आदमी से, जिसका केस मेरे यहाँ फंसा हुआ था। उसी ने अलग अलग नामों से खरीदी उसकी सारी पेंटिंग्स। कुछ नए होटलों में ऊंची कीमत पर बिकवाई मैंने। दुख नहीं कीजिए, मैंने कहा, आप तो वही कर रहे थे जो आपको करना था एक दोस्त को। और वह और वह राघव फिर रोने लगा था। उसके प्रश्न का कोई उत्तर मेरे पास नहीं था। जाते जाते एक बड़ी अजब बात कही उसने। मेरा मन कहता है कि आप कभी ऐसा नहीं करती। विश्वास है मुझे पक्का कि यदि प्रेम और कला में ठनती तो आप प्रेम को चुनती। चुप हो, बताओ क्यों कहा होगा उसने ऐसा। कभी कभी यह बात अचानक याद आ जाती है। क्या मालूम था कि वह कुछ दिन भी नहीं जिएगा, इतना खूबसूरत आदमी। सुनो, पिछले महीने रेणु का फोन आया। तुमने बताया नहीं? क्या बताती, बड़ी आत्मीयता से बातें कर रही थी, जैसे कितनी आतुर हो मिलने को। मैंने राघव और राठी के बारे में पूछ लिया। सुनकर पहले तो चुप सी हुई, फिर बताया कि राघव नहीं रहे, गए हुए कई महीने बीत गए। कैसे? पूछने पर बोली, बहुत पीने लगे थे, मानते ही नहीं थे। काफी झगड़ा भी होता था हमारा। जब से रिटायर हुए वे, उनसे कुर्सी और सत्ता का जाना सहन न हुआ। उनकी वही समस्या थी आखिर जो सभी नॉन क्रिएटिव लोगों की होती है, समय न काट पाने की। वे चाहते थे कि हम हरदम उनके साथ रहें। अब बताइए ना, ऐसा कहीं हो सकता है? अब तो राठी जी आयुक्त हो गए हैं, उन्हें सौ काम हैं। सच, मैं उसकी हृदयहीनता पर बहुत ही भयभीत हुई उस दिन। क्या यही वह महिला है जो मुझे इतनी निरीह और भोली लगी थी? उस दिन मुझे लगा कि इसके लिए दुख करना अपना ही अपमान है। औपचारिकता निभाने या कहो बात बदलने के लिए पूछा, तुम्हारी बेटी कैसी है? वह फिर चहकने लगी, न्यू जर्सी में है, अभी अभी बेटा हुआ है। आप आइए ना घर पर, हमारे साथ खाना खाइए इस रविवार को। वह मुझसे पहले दिनों वाला लाड़ दिखा रही थी फिर से। कोई काम होगा? हाँ, मेरा भी माथा ठनका, पर समझ न आया क्या। लेकिन सोमवार को जब दफ्तर जाकर डाक देखी तो पता चला मैं कलाकारों को दिए जाने वाले आगामी पुरस्कारों के चयन में निर्णायक रहूंगी। दो अन्य निर्णायक भी होंगे। रेणु ने यह सूचना कहीं से निकाल ली होगी।
सूचनाएं क्या कभी गोपनीय रही हैं दिल्ली में? तो तो क्या? कल मीटिंग थी ना निर्णायकों की, उसी के कारण तो घर देर से आई। तो दे दिया रेणु को? रेणु को पुरस्कार? वही तो पूछ रही हूँ। सवाल ही नहीं उठता, पहले ही राउंड में उसका नाम कट गया। कट गया या काट दिया तुमने? छोड़ो भी, थक गए, चलो कहीं चाय पीकर आए। यह दिल्ली का patanpuran तो चलता ही रहेगा ऐसे ही। क्यों, तुम्हें नहीं लगता कि रेणु कुछ और ही होती यदि दिल्ली में ना होती? हंस क्यों रही हो? तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।